Hello friends, welcome to a new video तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने WhatsApp का phone number कैसे change कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने WhatsApp को open कर लेना है और WhatsApp को open करने के बाद आपको यहाँ पर उपर 3 dot की option पर tap करना है और यहाँ पर सबसे नीचे setting वाले option पर tap करना है यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर account का option चूज करना है और यहाँ से आपको change number के option पर tap करना है यहाँ पर आने के बाद आपको next पर click कर देना है और यहाँ से आप अपने phone number को change कर सकते हैं तो आपको सबसे उपर अपना पुराना phone number डालना है, तो जैसे मैं यहाँ पर डाल देता हूं, और यहाँ पर अपना old phone number डालने के बाद, आपको यहाँ पर अपना new phone number डालना है, जिसको आपको change करना है, तो मैं यहाँ पर डालना है, और new phone number डालने के बाद, आपको simply यहाँ पर next पर click कर देना वह यहां पर आनेके बाद आपको यहां से notify contact पर enable कर देना है और यहां से All contact पर tap कर देना है और notify contact पर tap करने से क्या होगा कि जिसी काउंटेक्ट में या जिसके भी पास आपकर son number says केवावगा से नोरिफिकेसं चला जाएगा कि आपने अपना नमबर चेंज हिया है और उससे वह आपके नए नमबर को असानी से सेव कर सकता है तो यहां से इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर डन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर done पर click करने के बाद आपके उस नए नमबर पर एक OTP आएगा तो simply आपको उस OTP को यहाँ पर डाल देना है तो जैसे यहाँ पर मेरा OTP verify हो गया है तो यहाँ से new number change हो चुगा है तो इस तरह से आप अपने WhatsApp के phone number को असानी से change कर सकते हैं so thanks for watching this video guys bye bye and take care